सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़ी असाने से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम मैथमेटिकल रिजनिंग में एज वाले कोशन करने वाले हैं आपने काफी तरह के ऐसे कोशन देखे होंगे जिसके अंदर पिता की जो उमर होते हैं वो बेटे की उमर से इन गुना जादा दी होई होते और कहते कि 10 सालवाद उनकी उमर इतनी हो जाएगी तो उनकी वर्तमान उमर कितनी हैं तो इस तरह के कोशन यूजी सी नेट में भी काफी कोशन आज तक आये हैं और आगे इन में से आने के संभावना है तो ये टोपिक करना हमारे लिए 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्ड एर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने अलग रख हैं टीचिंग के कोशन अलग रख हैं इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो कोशन है आपको अलग लग किये हुए मिले और बी की आयू का जोड कितना है 50 वर्स है 5 वर्स प्रो उनकी आयू का नुपात 5 नुपात 3 था ए और बी की वरतमान आयू क्या है देखिए दोस्तों अगर इस कोशन को करना चाहे तो हम पूरा डिटेल से करे तो वो भी कर सकते हैं विद फॉर्मिले से करे तो लेकिन हमें एक्जाम के अंदर क्या होता है दोस्तों जल्द से जल्द कोशन निकालने की कोशिश करनी होते हैं तो यहाँ पे इसे हम सोटकट तरीके से कैसे निकालेंगों वो देखेंगे सबसे पहले देखिए इन्होंने कहा है कि A और B की आयू का जोड की तरह 50 वर्स है तो इनमें च ठीक है तो हम एक टाइम के लिए मान के चलते कोई भी उप्सन ले ले लेते हैं जैसे बी उप्सन हमने ले लिया तो यह यहाँ पे इन्होंने वर्तमान आयू दी हुई है 35 और 15 वर्तमान आयू दी हुई है अगर हम इनमें 5-5 वर्स माइनस करते तो कितना आएगा यह आज आएगा हमारा 30 वर्स और यह आएगा हमारा 10 वर्स अब देखिए क्या इनके अंदर जो अनुपात है वो 5 अनुपात तीन का अनुपात आ रहा है या नहीं आ रहा है यह देखिए 10 यह देखिए 30 और 10 का अनुपात है दोस्तों 3 अनुपात एक है तो यह जो भी है हमारा वो नहीं होगा अब देखी अब हम option number 1 देखते हैं यह जो है इसके अंदर 30 है और 20 है 30 में से जब हम 5 माइनस करेंगे और 20 में से 5 माइनस करेंगे यह हो जाएगा हमारा 25 और यह हो जाएगा हमारा 15 अब देखते हैं 25 और 15 इनके अंदर अनुपात कितना है इसके अंदर देखे यह जाएगा पंजो पंजो 25 ये 5 और ये 5 ती ये 15 यहाँ पर आप देख सकते कि इनकान पात केतना निकल रहा है पांच अनपात तीन निकल रहा है और इन दोनों का जो जोड है वो भी 50 आ रहा है तो इस तरह से दोस्तों हम सोटकट तरीके से भी इस कोशन को कर शकते बिलकुल असानी से और दूसरा जो तरीका वो आप जानते ही है कि माना एक एक वैक्तिक या यू एक्स है तो बी की क्या होगी 50 माइनस एक्स हो जाएगी तो उस तरीके से भी हम कर सकते हैं और आगे हम कोशन देखते हैं दोस्तों आगे हम किस तरह से सोटकट मैठर से करेंगे और दोस्तों अगर आप कोई कोशन अभी वी समझ में नहीं आया तो आप हमें बता सकते हैं आप हमें वाटसप पे मैसिज किया करें दोस्तों स्क्रिन सोट के साथ और बताया करें कि सर म मुझे ये कोशन नहीं आया तो हम आपको वहाँ पे समझाने की कोशिश करेंगे चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आये था इसमें कहा है कि अनील की उमर सुनीता की उमर से दो गुनी है ठीक है इसने कहा है कि दो गुनी है तीन वर्स पूरो पहले उसकी उमर सुनीता की उमर से तीन गुनी थी अनील की वरतमान उमर क्या है वो हमें बतानी है सबसे पहले हम या लिखे देते हैं कि सुनीता की जो उमर है वो मान लेते है एक्स है तो अनील की जो उम्र है वो क्या होगी दोस्तो टू एक्स यहाँ पे हो जाएगी अब देखे तीन वर्स पहले यानि कि तीन साल पहले की यह बात कर रहा है तो उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनीत थी तो अब देखिए इसमें क्या होगा इन दोनों में हम माइनस थरी थरी कर देते हैं यहाँ भी और यहाँ भी 2x माइनस थरी कर देते हैं अब देखिए इन दोनों को बराबर करने के लिए हमें क्या करना होगा यह देखिए इससे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की जूरुत है तीन वर्स पहले उसकी उमर सुनीता की उमर से तीन गुनी थी यानि कि इसकी उमर से सुनीता की उमर से तीन गुनी थी तो इसको हम क्या करेंगे दोस्तो तीन से मल्टिप्लाई करेंगे यानि कि जिसकी उमर कम हो उसको हम मल्टिप्लाई करेंगे तो हमारी एक्वेशन एक्व यहां पे आएगा तो यह हमारे पास रह जाएगा दोस्तो एक्स एक रह जाएगा और फिर यह जो नो है नो यहां पे आएगा यहां पे यह नो माइनस का है यहां के क्या हो जाएगा इस तरफ पलस का हो जाएगा पलस के नो माइनस के थरी तो कितना रह जाएगा हमारे पास ए ही इसने पूछा कि अनिल की वर्तमान उमर क्या है तो यह दोस्तो बारा उमर इन्हों ने दी हुई है दोस्तो आप इसका स्क्रेंशोट ले सकते हैं और अगर समझ में ना आए तो आप यह वीडियो आयू का मध्य मान 27 वर्स है अब मध्य मान का मतलौ होता है दोस्तो उनका हाफ एव्रेज यानि कि हाफ आधा कहते हैं मध्य मान ठीक है पिता और उसके पुत्र की आयू का मध्य मान 27 है तो यानि कि totally योग कितना होगा दोस्तों तो टोटल के लिए हम दो से multiply करेंगे 27 दुनी 14 यान कि इसका अर्थी है कि पिता और पुत्तर की आयू का योग कितना है चोंवन वर्स है यहाँ पे हम लिख लेते हैं जैसे कि पिता को हम P लिख देते हैं और बेटे को हम B लिख देते हैं तो सबसे पहले पिता और पुत्तर की आयू का योग कितना है चोंवन वर्स है अब देखीये यहाँ पे हमारी दुख लिख लेते हैं अब देखिए अठारा साल बाद की ये बात कर रहा है, अपने पिता अपने पुत्र की आयू से दो गुना हो जाएगा, अब देखिए ये जो option है ना, इन सभी में हम अठारा अठारा अड़ करके देख लेते हैं, इन में से random तरीके से आप एक ले लीजी, हम ले लेते हैं, ज हमें, चालिस जमा में 18 हमने किया, ठीक है, और फिर हम 14 जमा में 18 करते हैं, अब देखिए, चालिस में से 18 एड़ किया तो ये कितना हो जाएगा, और 14 पलस में 18 करेंगे तो ये कितना आएगा दोस्तों, 18 दुनिश्च्छ और यानि की 32 यहाँ पर आ जाएगा, अब जोगना नहीं है तो यह जो उप्सन अपना टू है यह नहीं होगा अब हम उप्सन नमबर ए देखते हैं अब ए में ए करके देखे दोस्तों ए करके दिखा रहा हूं आपको एमे 42 वर्स दी है इसमें 18 रड़ा कर रहे हैं इसी त्रिके से 12 वר्स दी है बारा में 18 पर अठारा एड़ कर रहे और यह हो जाए गा बारा जमा में 18 жд 30 अब यह देखी यह बिल्कुल सही आ रहा है यह जो 60 झा का 2 गुना है यह जोनीचे वाली यह हमारी पुत्र की आयू है और उपर वाली है पिता की आयू है तो दोस्तों इस तरीके से आप बिल्कुल असानी से shortcut method अपनाके भी ये question निकाल सकते हैं और दूसरा जो traditional तरीका है वो उस तरीके से निकाल सकते कि पिता की आयू और पुत्र की आयू का योग है वो हमारा 54 वर्स है जैसे कि P पलस में B हो गया 54 वर्स तो P क्या होगा P हो जाया 54 माइनस में B इस तरीके से आप निकाल सकते और आगे फिर 18 साल का करके वो पूरा लंबा प्रोसेस करके ये कोशन आप निकाल सकते हैं लेकिन बैटरी ये रहेगा कि आप उप्षन में पूट अ उप्षन आजाएगा और अब हम अगला कोशन देखते दोस्तों ये हमारा जून 2015 का कोशन है इसके देखिए वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो इसे देखिए इसे हम कैसे करेंगे इसमें हम सिस्टमेटिक धंसे चलने की कोशिस करेंगे वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो पहली लाइन से ही हमें कोशन को साथ में लेके चलना है यहाँ पे इसने कहा है कि एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो इसमें बेटे की जो उमर है वो माल लेते है दोस्तों हमने ए बड़ा है और जो इसकी पत्नी है इसका मतलब क्या है दोस्तों यहां से पढ़ने की कोशिश किजी अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है तो इसका मतलब क्या है इसकी जो पत्नी है P से डिनोट करते हैं वो क्या होगा 4X-3 यानि कि सीधा सा मतलब है कि इसकी जो पत्नी है वो अ हमारी equation बन गई अब आगे देखते हैं तीन साल के बाद तीन साल बाद की यह बात कर रहा है तीन साल के बाद उसके बेटे की आयू 15 साल हो जाएगी अब तीन साल के बाद equation क्या बनेगी x पलस में 3 कितनी हो जाएगी उसकी उमर 15 साल हो जाएगी यह देखिए यह equation चो बन रहे उसे समझने की कोशिज करो दोस्तों तीन साल के बाद उसके बेटे की आयू 15 वर्स हो जाएगी बेटे की आयू यह है इसे फिए 3 एड़ कर दे तो टोतल कितनी हो जाए ह ह फंधरा वर्स हो जाएगी यहाँ से x हमारा कितना आ रहा है दोस्तों पंद्रह माइनस में 3 करेंगे तो क्या जाएगा हमारे पास 12 आ जाएगा अब देखें 12 क्या है हमारे पास 12 है बेटे की आयू और पत्नी की आयू की equation क्या है 4x-3 अब 4x की जगेज़े हम 12 रखेंगे यहां पे हम करके देखे लिए च्यार इंटू में 12 माइनस में 3 तो 12 चोके 48 48 में से 3 गया क्या आएगा दोस्तो 45 हमारे पास आ गया ये जो 45 है ना दोस्तो ये 45 जो लेडिस है उसकी वर्तमान आयू है ठीक है ना उसकी प्रजेंट आयू है अब देखिए उस वेक्ति की पतनी की आयू 5 साल बाद कितनी होगी तो 45 के इंदर जब हम 5 एड करेंगे तो हमा इन कॉस्चन में थोड़ा सा आपको सोचने की जरूरत होते है बिल्कुल असान कॉस्चन होते हैं ये और कर शकते हैं तो दोस्तो आज के लिए वसी तना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो शी वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, केमेंट कीजिए औ तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटी का बटन जरूर दवाए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को साने से देख सके थाइंक्यू दोस्तो दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से सभी 10 यूनिट के लाइव मौक टेस्ट देते हैं अगर आपको हमारा पेड़ को से जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्सप नमर पर कॉंटेक्ट कीजिए